यह बूश्टो 160 जेसम की पेपर है यह सीवा जी महाराज के हम इने ट्राइंग किया है इस बूश्टो के 160 जेसम पेपर पर आप देख सकते हैं आई ब्रोज ने मेने 12 भी का यूश्की है कि जो मेरा सेकेंड स्केश था ये किरती सुरेश का स्केश है एस साथ के कर्ट्रेश है कि मैंने इत लैंड स्किप बनाया है इस पर मैंने शिप जी का एक स्केश किया है अब देख सकते है एक लट्टी का स्केश बनाया है एक चेर पर बैटे हुए तो यहां पर मैंने शेडिंग किया है और यह नौर्मल शेडिंग हो जो करते हैं इसको ब्लेंड करने के कोशिस किये अब देख यहां पर सेटिंग आप देखो भी तो सेटिंग की चो टिकनिक है वह डिफेंट है यहां पर मैंने हैचिंग मेथाट का यूज किया है इसको सेट करने के लिए कि अब पॉर्शन देख सकते हैं फिर मैंने हेर का स्केच किया है यहां पर मैंने ब्लेंडिंग का यूज किया है और यह पूरा गर्फएट पेंसिल का काम किया गया है यह इसकेच मेरा वन अफ़ेवरेट है इसको बनाने मेरे को टाइम भी लगाते है और यह ग्रफएट पेंसिल से बनाया गया है इस्टिल यह मेरा वन अफ़ेवरेट है इसके बाद मैंने एक ड्राउ किया था एक स्केच है तो यहां पर मैंने रेक हेल ड्राउ करने को खोशिश के आए किसी है यह पर मैने रेलिस्टिक शेंटिंग करने की खोशिश ती यह मैंने उडु पर एक स्केट ड्राउ में अधि अब दरॉइए लाट ने जाए कि ए आ से अहसे अब देख सकते हूं यह देखो अबने यह पे रिलिस्टिक सेडिंग किया होट पे यह एक्स पूट पे यह देख सकते है गवैने तो का यह और यह को यह वझिए पिए गया है यह secondo विख र सेटेंग किया तो सबस्द्वंद प्रीफिल प्रीफि आज है यह आप देख सकते हूं बीरय आप वह हैंचिंग के यूज्ट की Sergei है भी यहाँ पर इंग पिन का यूज़ यहां बनाया है तो आप देख सकते हो यह पहली बर मैंने इंग प्रिंट का यूज़ किया था अच्छा मैं दिखाता हूं यह मैंने बुल के स्केच किया है आप देख सकते हैं तो यहाँ पर जो आप शेडिंग देख रहें तो यह भी हैचिंग प्रोसेस है तो यहां पर अपर जाएं शेज अपर इसा देख लेख सकते हैं तो यह बालेख रहें देख सकते हूं दयको आप सकते हैं है यहां पर मैंने यहां पर मैंने हैंचिंग का यूज किया जो भी मैंने स्रेडिंग किया उसको ब्लेंड करने की कोशिश नहीं किये यहां अब देख सकते हूं पर मैंने हैचिंग कर यूज किया है और लेडी की पोट्रेट बना रहा था तो यह काम अब भी लेक वार्क इन प्रोग्रेस है अब देख सकते हैं यह भी पैंसिल स्केच है अब ट्री का मैंने ड्राव किया है देख स्केच किया है तो एक लेंडस्केप टैप का है यह आप बोल सकते हैं